टी-20 विश्व कप का आगाज हो चुका है। सुपर-12 राउंड के मुकाबले खेले जा रहे हैं। वहीं सुपर-12 राउंड में ही आज भारत और पाकिस्तान की टीमें आमने-सामने होगी। ये मुकाबला मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड में खेला जाएगा। दोनों टीमें पिछले महीने एशिया कप टी-20 में दो बार आमने-सामने आई थीं। ग्रुप राउंड में पहले मुकाबले में भारत ने पाकिस्तान को हराया था। वहीं सुपर-फोर में पाकिस्तान ने भारत को हरा दिया था। अब इस साल कुल तीसरी बार ये दोनों टीमें एक दूसरे का मुकाबला करेंगी। भारत और पाकिस्तान की टीमें टी-20 विश्व कप में छह बार आमने-सामने आ चुकी हैं। टीम इंडिया ने इससे पहले पांच मुकाबले जीते हैं। वहीं पाकिस्तान को एक मैच में जीत हासिल हुई। पिछले साल 2021 t20world cup में पाकिस्तान ने भारत को 10 विकेट से हराया था। ये किसी भी वर्ल्ड कप में टीम इंडिया को पाकिस्तान के खिलाफ मिली पहली हार थी। t20world cup के अलावा भारत और पाकिस्तान की टीमें वनडे वर्ल्ड कप में भी सात बार आमने-सामने आ चुकी हैं। ये सातों मैच भारत ने जीते हैं। वहीं टी-20 में ओवरऑल दोनों टीम 11 बार भिड़ चुकी हैं। इसमें टीम इंडिया ने 8 और पाकिस्तान ने 3 मैच जीते। मौजूदा फॉर्म की बात करें तो पाकिस्तान ने पिछले पांच टी-20 मैच में 4 मैच जीते हैं। न्यूजीलैंड के खिलाफ एकमात्र मुकाबला टीम हारी है। वहीं भारत ने भी पिछले पांच में से चार टी-20 जीते हैं। दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ एक टी-20 में टीम इंडिया को हार मिली थी। इस साल दोनों टीमों का टी-20 में प्रदर्शन की बात करें तो भारत ने इस साल यानी 2022 में कुल 32 टी-20 मैच खेले हैं, जिसमें से 23 मुकाबलों में टीम इंडिया ने जीत हासिल की है। आठ मैचों में टीम इंडिया को हार का सामना करना पड़ा है, जबकि एक मैच बारिश की वजह से नहीं हो सका था। वहीं बात करें पाकिस्तान की तो इस टीम ने 2022 में 19 टी-20 खेले हैं और 10 में जीत हासिल की है। नौ मैचों में पाकिस्तान को हार का सामना करना पड़ा। यानी साल 2022 में भारत ने पाकिस्तान से लगभग दो गुने टी-20 खेले हैं और दो गुने से भी ज्यादा मैच जीते हैं। टीम इंडिया ने इस साल पाकिस्तान से कम टी-20 मैच गंवाए भी हैं। यानी ऑन पेपर तो टीम इंडिया पाकिस्तान से काफी मजबूत दिख रही है। ऑस्ट्रेलिया में दोनों टीमों के रिकॉर्ड की बात करें तो भारत ने कंगारुओं के देश में 12 टी-20 मुकाबले खेले और जिसमें से सात में टीम इंडिया ने जीत हासिल की है, जबकि चार मुकाबले भारत ने गंवाए हैं। एक मैच बेनतीजा रहा। भारत ने मेलबर्न में चार मुकाबले खेले हैं। टीम इंडिया ने इसमें से दो में जीत हासिल की, वहीं एक में हार का सामना करना पड़ा। एक मुकाबला बेनतीजा रहा। वहीं पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान ने ऑस्ट्रेलिया में चार टी-20 खेले हैं और तीन में टीम को हार का सामना करना पड़ा है। एक का मुकाबला बेनतीजा रहा। पाकिस्तान ने 2010 में मेलबर्न में आखिरी टी-20 खेला था। उस मैच में ऑस्ट्रेलिया ने दो रन से जीत हासिल की थी। भारत की ओर से टी-20 विश्व कप में सबसे ज्यादा रन बनाने का रिकॉर्ड भी कप्तान रोहित शर्मा के नाम है। उन्होंने t20world cup में 33 मैच खेले हैं, जो कि सर्वाधिक हैं।
इन मैचों में उन्होंने आठ अर्धशतक की मदद से आठ सौ सैंतालीस रन बनाए, जिसमें से नाबाद उन्यासी रन उनका सर्वाधिक स्कोर रहा है। वहीं आपको बता दें कि ऑस्ट्रेलिया खेलने जा रही भारतीय टीम में नौ क्रिकेटर ऐसे हैं जो बीते साल यूएई में हुए टी-20 विश्व कप में खेले थे। तब टीम इंडिया सुपर ट्वेल्व राउंड में ही बाहर हो गई थी। ये क्रिकेटर रोहित शर्मा, केएल राहुल, विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव, ऋषभ पंत, हार्दिक पांड्या, आर अश्विन, मोहम्मद शमी और भुवनेश्वर कुमार हैं। श्रेयस अय्यर पिछले साल ही विश्व कप टीम के स्टैंड बॉय में थे। इस बार भी उन्हें स्टैंड बॉय में ही जगह मिली है। बहरहाल एक बार फिर से टी-20 विश्व कप में भारत और पाकिस्तान की दोनों टीमें आमने सामने होंगी। Video desk, Amar Ujala dot com.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।